नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं आपके दोस्त पूजा, स्वागत करते हैं आप सभी का मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे। मैं यहाँ पर ठीक नहीं हूँ। मुझे इतने दिन से समझ में नहीं आ रहा था मैं कैमरे का फेस कैसे करूँ या फिर किसी को बताना चाहिए या फिर नहीं। तो फाइनली आज मैंने फैसला कर लिया है, शायद मुझे बात कर लेनी चाहिए, क्योंकि जब आ, समाज की तरफ से या फिर घर वालों की तरफ से कोई सपोर्ट ना मिले और फिर मुझे सपोर्ट करने वाला कोई है भी नहीं, आ, तो शायद मुझे बात कर लेनी चाहिए आप लोगों के साथ में। आ, शायद थोड़ा सा हेल्प मिल जाए, क्योंकि मेरे पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं मिला। और मुझे ये भी नहीं पता कि मैं इस तरह से वीडियो बना के सही कर रही हूँ या फिर गलत, या फिर मेरा फैसला जो भी है वो गलत हो सकती है। तो प्लीज़ गाइज, मुझे आप लोगों की बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर हो सके तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, क्योंकि मेरी बात मैं आपको शुरू से बताती हूँ। अगर आप वीडियो को बीच में स्किप करेंगे तो शायद आपको समझ में नहीं आएगा। और आज मैं अब तक जो मैं वीडियो बना रही थी ना, तो मैं ये सोच रही थी कि शायद बताऊं नहीं बताऊं, मैं मतलब इतना हिम्मत नहीं कर पा रही थी कि मैं आप लोगों से बात करूं, खुलकर बात करूं, या फिर मैं बताऊं मेरे लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है या जो भी परेशानी है। आज मेरी शादी को अठारह साल हो चुके हैं, अठारह साल से ऊपर ही हो चुके हैं लगभग। और मेरे सासू जो है वो ख़त्म हो चुकी है, मेरे ससुर ख़त्म हो चुका है। ससुर को तो खैर मैंने अपनी आंखों से देखा नहीं था, बस मैंने सास को देखा था, थोड़ा बहुत उनका मतलब प्यार मिला था। और बाकी जो है हम दोनों ने लव मैरिज किया था, हम अदर कास्ट के हैं। और मेरी जो है फैमिली में मेरी माँ है, मेरी मम्मी पापा दोनों का डिवोर्स तो नहीं हुआ है, लेकिन दोनों बचपन से जब से मैं होश संभाली हूँ तब से अलग ही रहते हैं। और मैं जहाँ रहती थी उसके बाद में इसके पापा से मुलाकात हुई, फिर हम दोनों शादी करके साथ रहने लगे। और सत्रह अठारह साल बाद में इसके बाप का इतना ज़्यादा मतलब गंदा बर्ताव हो गया है। और शादी के इतने दिनों बाद में आज जब से मेरा मतलब बच्चा पेट में है, तीन महीने का जब मेरा बड़ा वाला लड़का था, तब से मेरे आदमी का जो है बर्ताव बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। और अब मेरा बच्चे का उम्र पाँच साल का मतलब पूरी तरह नहीं हुआ, लेकिन पाँच साल का हो चुका है लगभग। तो जैसे मैं किसी से बात करती, बड़े बुजुर्गों से सलाह लेती ना, तो वो लोग यही बात कहते हैं कि बच्चे को पालने के लिए अपने आप को मजबूत बनाओ, उनके साथ में जैसा भी रिश्ता हो रख के और मतलब आगे बढ़ो, क्योंकि यही मतलब बच्चों को पालने का सबसे यही ऑप्शन है। अभी मतलब जब से बाबू पेट में है ना, तब से 2019 की बात है, जब मेरे सोनू हो चुका था और मेरी मतलब लड़की थी पेट में, और मेरी ऐसी हालत थी, अगर मैं सोनोग्राफी कराती तो वो पूछते कि मतलब पेट में लड़का है, लड़की है, बहुत ज़्यादा परेशान करते थे। और मेंटली तौर पर बहुत ही ज़्यादा मतलब परेशान करते थे। और आजकल जो है फिजिकली टॉर्चर कर रहे हैं और वो मुझे महीने में कम से कम बीस दिन तो वो बाहर ही रहते हैं, घर पे रहते ही नहीं है। एक औरत के साथ में उनका कुछ संबंध चल रहा है, अभी सुनने में आया है, महीने भर हो चुका है कि उन लोगों ने शादी कर ली है आपस में। मैंने बहुत जगह हेल्प मांगने की कोशिश की है, किसी ने मेरा कोई हेल्प नहीं की है। बहुत हेल्प मांगा है, हर जगह गई है, मैं नाम उच्चारण नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन किसी ने मेरा कोई हेल्प नहीं किया है। और इतने ठंड के अंदर बच्चे लेके मुझे कलेक्टर के चक्कर काटना, फिर मतलब और भी कई जगह जाना होता है कागज़ पत्र बनाना तो मुझसे ये सब नहीं हो पाएगा। लेकिन फ़िलहाल जो है, आज चार रात हो चुकी है, उसके पापा को गए हुए। तो चार रात के बाद भी आज उनका मैसेज आता है कि मैं रात को नहीं आऊँगा और मेरी कोई प्रॉब्लम चल रहा है, मैं जाऊँगा कुछ बाबा बाबा के पास में खुद को दिखाने के लिए। तो मैं समझ नहीं पा रही हूँ मुझे ऐसे इंसानों के साथ रहना चाहिए या फिर मतलब नहीं रहना चाहिए, क्या करना चाहिए, नहीं समझ में आता है। अगर मैंने उनसे कहा कि अगर आप घर नहीं आते हो तो मैं अपने बच्चों को लेकर कुछ भी कर लूँगी तो उन्होंने मुझे मतलब सुसाइड करने के लिए उकसा रहा है कि तुम मर जा, कुछ भी कर ले। तो मैं समझ नहीं पा रही हूँ मुझे मरने के लिए क्यों कहते हैं। और अब मुझ पर वो हाथ उठाने लगा है, मुझे टॉर्चर कर रहा है। मैं हर तरह से हाथ पैर मार लिया और इतने सालों से सिर्फ़ मैं समझौता ही करके आ रही थी। पाँच साल हो गए मुझे समझौता करते हुए कि बच्चों को पालने के लिए मुझे इनके साथ रहना चाहिए ताकि हमारा रिश्ता ना बिगड़े, रिश्ते को संभालने के लिए मैं इतने सालों से इनके साथ रह रही हूँ। और अभी जो है, चार रात से वो बाहर है। आज भी उन्होंने मैसेज करके ये बोला, मैं नहीं आऊँगा। मैंने कॉल किया तो उनके जवाब था, मैं किसी बाबा के पास जा रहा हूँ, मैं आज किसी भी हालत में नहीं आ पाऊँगा। और मैंने उनको बोला कि मेरे घर पे सामान नहीं है, ठीक है? तो वो, मैं बोली, सब्ज़ी नहीं है घर पे कुछ भी बच्चों के लिए, मेरे दो छोटे बच्चे हैं, अगर आप मेरी वीडियो देखते होंगे तो आपको पता होगा। तो मेरे घर पे बिल्कुल ही सब्ज़ी वगैरह नहीं है। तो आज सैटरडे का मार्केट लगती है हमारे यहाँ पे। आपको, अगर आप लोग मेरी वीडियो रोज़ाना देखते होंगे तो मैं सब्ज़ी के वीडियो एक दो बार डाल चुकी हूँ। लेकिन अब तक मेरी माँ जो कमाती है, मेरी माँ दूसरे के घर में काम करती है। और बाहर से हम दो बहनें हैं, जो पैसा मिलता है वो अपने लिए रखती है, खुद का खर्चा चलाती है, फिर वो मुझे पैसा भेजती है। और उन पैसों से मैं अपने बच्चों की, अपने घर का करती हूँ। वो कल रात को आए थे, मुझे पाँच हज़ार रुपये दे के गए और उससे मैं अपना घर का जो भी सामान, बच्चों का जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं, लेके आई हूँ। और लाने के बाद मुझे खुद के घर में सामान छुपा कर रखना पड़ता है, ताकि मेरा आदमी देख ना ले। अगर वो देख लेगा तो घर पे एक रुपये नहीं देगा। और इस महीने में उस बंदे ने मुझे दो हज़ार रुपये दिए घर चलाने के लिए।
और मैं फिर भी इस उम्मीद पर हूँ कि मेरा घर ना टूटे मतलब घर ना टूटे, बस बसी रहे, बच्चों के माथे के ऊपर छाया बनी रहे। लेकिन मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि और कितना सहन करना चाहिए या फिर हो सकता है मैं भी गलत हूँ कि शायद मैं इस तरह मतलब गलत हूँ कि शायद मैं समझने में भूल कर रही हूँ। तो प्लीज़ गाय मेरा हेल्प कीजिए, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। और मुझे पता है कि मेरी जो सब्सक्राइबर है अभी कुछ भी नहीं है। और मेरी एक चैनल और है इंडियन डिश बाई देव के नाम से, मेरे इस चैनल के साथ में ज्वाइंट है, जो मेरे मोनेटाइज हो चुकी है। आज मेंटली टॉर्चर की वजह से तीन चार दिन हो गए मैं उस पर वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ, लगातार मैं उस पर मतलब नहीं डाल पा रही हूँ, क्योंकि मेरे घर पे ना तो सब्जी है ना ही कुछ और है इस वजह से। और छोड़ के जाने की हरकतों से खासकर आज मैं थक गई हूँ, इस वजह से मुझे वीडियो बनाना पड़ा। मैं मजबूरन समझ में नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, रात का टाइम है, आप दिखा सकते, आप देखिए यहाँ पे जो है मेरे दोनों बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है। इस रूम में आपको कहीं उसका पापा नहीं दिखाई देंगे और मेरी किसी भी वीडियो में लगभग वो एक दो बार नजर आए होंगे आपको, जो भी जो भारी काम होता है वो हेल्प करने के लिए, बाकी वो घर पे रहते ही नहीं है। तो समझ नहीं आता है कि मुझे क्या करना चाहिए एक औरत के नाते। और मेरी जो माँ है बहुत बुजुर्ग है, वो किसी भी मतलब डिसीजन लेने की हालत में नहीं है और उनके हाथ पैर जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब बुजुर्ग हैं। वो आए थे कल, मुझे लगा नहीं था कि ये बात हो जाएगा, मुझे लगा था आज उसके पापा घर पर आएंगे शायद सब कुछ ठीक होगा, लेकिन कहते हैं कि हमेशा औरत सही नहीं होती, तो शायद मैं भी सही नहीं हूँ। उसके पापा आए नहीं और फाइनली मुझे रात की साढ़े नौ हो रही है जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे कौन सी डिसीजन लेना चाहिए। प्लीज़ मुझे इस मतलब मुझे क्या मुझे बच्चों को लेकर अकेली ज़िंदगी स्टार्ट करना चाहिए या फिर मुझे उनके साथ इस तरह ज़िंदगी बिताना चाहिए या फिर मुझे मतलब मैं क्या करूं, मैं समझ नहीं पा रही हूँ। मैं हर तरह दर दर ठोकरें खा चुकी हूँ और आज भी खा रही हूँ। बच्चों की वजह से मैं उनको इतने सालों से झेल रही हूँ। प्लीज़ मुझे हेल्प कीजिए, मैं समझ नहीं पा रही हूँ मुझे क्या करना चाहिए। और वो बंदा मुझे मरने के लिए बार बार उकसा रहा है, क्योंकि उन्होंने अभी महीने भर पहले सुनने में आया, जैसे मैंने आपको बताया है, अगर आप लोगों ने मेरी फुल वीडियो देखा है तो उन लोगों ने शादी कर ली है। और मेरे हस्बैंड जो है उसके घर में राशन पानी डलवाता है, उसकी पूरा हर ज़रूरत करता है और मेरे घर पे नहीं आता है, वो वही रहता है। तो मैं समझ नहीं पा रही हूँ मुझे क्या करना चाहिए ऐसी हालत में, जब मुझे सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है, मैं हूँ और मेरा दो बच्चा है। प्लीज़ मुझे किसी की सपोर्ट चाहिए।
मैंने धर्म का भाई भी बना के देख लिया, वो भी कोई एक दिन के लिए के एक शाम के लिए भी मदद नहीं करता। तो ऐसी कंडीशन में एक औरत को क्या करना चाहिए? प्लीज़ मेरा हेल्प करें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि मुझे ऐसी हालत में रहना चाहिए या फिर मुझे क्या करना चाहिए। प्लीज़ हेल्प मी। और आज की वीडियो को मैं यही एंड करती हूँ और कोई भी अपडेट होगा, कोई भी बात होगी, मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊँगी। और मैं ये बात झूठ नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि आप मेरी किसी भी वीडियो में देख लीजिए, रात के टाइम हो, किसी भी टाइम हो, मेरे हस्बैंड रहते नहीं है। और आज मेरी हालत इस हालत हो गई है, वो छोड़ के गए, मैं रात भर अकेले रहती हूँ, मुझे डर लगता है। रात होते डर लगता है, ऐसा लगता है दीवारें काटने को दौड़ता है। प्लीज़ मेरा हेल्प कीजिए, सपोर्ट कीजिए मुझे कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं अपने बच्चों की लाइफ ख़राब नहीं करना चाहती। वो बंदा घर नहीं आता है, इस वजह से मैं मेंटली तौर पर अपसेट रहती हूँ। घर पे सामान नहीं रहता है, पैसा नहीं है मेरे पास में, कुछ भी नहीं है मेरे पास में। बच्चों की मेडिसिन चल रही है, आज भी दवाई लेने गई थी, दवाई लेके आई हूँ। और मैं अपने बच्चों को पढ़ा तक नहीं पा रही हूँ, नहीं कर पा रही हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ। वो कहते हैं ना, बेचारी औरत लारत, तो बेचारी लाचार औरत, तो शायद मैं वही हो गई हूँ। प्लीज़ आपकी एक कमेंट शायद किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। और यहाँ पे तीन ज़िंदगी है, जहाँ पर मैं और मेरे दो बच्चे। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके सपोर्ट कीजिए कि मुझे क्या करना चाहिए।